महिलाओं और लड़कियों से छेड़छाड़ के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। उनकी सुरक्षा के लिए मुरादाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के छात्रों की टीम ने पहल की है। छात्रों ने एक सैंडल तैयार की है जो छेड़खानी की घटना होने पर शोहदे को करंट का झटका देकर गिरा देगी। इसके बाद आसानी से उसे पुलिस के हवाले किया जा सकेगा। छात्रों ने इस प्रोजेक्ट को the flying cop and women defence system नाम दिया है। प्रोजेक्ट एम I T की बीटेक अंतिम वर्ष के इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के छात्र अनुज कुमार, आशी अग्रवाल और दिवाकर शर्मा ने गाइड डॉक्टर अमित सक्सेना के नेतृत्व में इसे तैयार किया है। बहन की सुरक्षा की चिंता ने दिया ये आइडिया। प्रोजेक्ट बनाने वाले दिवाकर शर्मा ने बताया कि उन्हें अपनी बहन की सुरक्षा की चिंता सताती थी, इसको लेकर यह आइडिया आया। इसके बाद इस पर साथियों के साथ बात की और काम शुरू किया। पूरा प्रोजेक्ट तैयार करने में उनकी टीम को डेढ़ साल लग गया। आपको बता दें कि सैंडल में एक छोटा सिस्टम लगाया गया है। सिस्टम में एक G S M SIM, G P S, दो पिन और आर्डिनो लगा है। इसी सिस्टम के साथ ड्रोन को भी जोड़ा गया है। ड्रोन में भी यही उपकरण लगे हैं जो आसपास के पुलिस स्टेशन पर स्थापित रहेगा। सिस्टम के साथ सैंडल में अंदर की ओर किनारे पर एक बटन लगाया गया है। किसी भी असहज स्थिति पर लड़की जैसे ही बटन पर दूसरे पैर से किक करेगी, सिस्टम तुरंत काम करना शुरू कर देगा और सैंडल के आगे की ओर से दो पिन निकल कर आएंगी। इससे शून्य दशमलव पैंतालीस मिली एम्पियर का करंट निकलेगा। सामने वाले व्यक्ति की ये पिन छूते ही वह अचेत होकर गिर पड़ेगा। साथ ही महिला जी एस एम और जी पी एस सिस्टम से महिला की लोकेशन संबंधित व्यक्तियों को पहुंच जाएगी। इसके साथ ही संबंधित पुलिस स्टेशन पर लगा ड्रोन भी काम करना शुरू कर देगा। ड्रोन सायरन के साथ उड़कर ठीक महिला की लोकेशन पर पहुंच जाएगा। इससे संबंधित व्यक्ति कैमरे में कैद हो जाएगा। इसके बाद वह बच नहीं सकता और आसानी से असहज हो जाएगा। आपको बता दें कि यह प्रोजेक्ट राष्ट्रीय प्रतियोगिता में चयनित हो चुका है। टेक्सास इंस्ट्रूमेंट द्वारा कराई गई राष्ट्रीय प्रतियोगिता में आए नौ हजार प्रोजेक्ट में इसे वीरता मिली है। एकेटीयू की ओर से आयोजित प्रतियोगिता में इसका चयन हुआ।
हम सब जानते हैं आजकल जो महिलाएं हैं उनके ऊपर अत्याचार बढ़ते ही जा रहे हैं, सिर्फ इंडिया ही नहीं बाहर भी ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो इसको सॉल्व करने के लिए हमारे मन में ये आइडिया आया। मैं और मेरे जो दोनों फ्रेंड्स हैं हमने यही सोचा कि हमारी जो सिस्टर्स हैं, मैं खुद एक लड़की हूँ, मेरे मैं घर से बाहर निकलती हूँ अगर रात को तो मेरे घर वाले, मेरे पेरेंट्स चिंता करने लग जाते हैं कि सेफली जा रही है नहीं जा रही है। इसी वजह से ये आइडिया हमारे दिमाग में आया कि हम कुछ ऐसा बनाएं कि जो वुमेन है वो अपने आप को प्रोटेक्टेड फील करें, रात को घर से निकलते वक्त उसे डर नहीं महसूस हो।
अच्छा। इसको तैयार करने के लिए हमें एक साल लग गया। एक साल से हम लोग इस पर काम कर रहे हैं और इसमें अगर हम चाहें तो आगे बहुत सी चीज़ें एडवांस कर सकते हैं। हमारी दो चीज़ें हैं, एक सैंडल है, एक ड्रोन है। सैंडल के साइड में हमने एक बटन लगाया है। अब जब लड़की रात को निकल रही होगी, अगर कोई उस पर अटैक करना चाहेगा तो वो उस बटन को अपने दूसरे पैर से प्रेस कर देगी। उस बटन को प्रेस करते ही उसकी जो आगे की पिन्स हैं उससे जो सामने वाला अटैकर है उसे करंट लग जाएगा। साथ ही साथ जो उसकी लोकेशन है वो उसके रिलेटिव्स को, उसके घर वालों को और पुलिस को पहुँच जाएगी, जिससे उस सबको पता चल जाएगा कि वो कहाँ पर है। अब जो ड्रोन होगा वो एक पर्टिकुलर एरिया से उस लड़की की लोकेशन तक आएगा, साथ में वो सायरन बजाता हुआ आएगा। सायरन से ये हेल्प मिलेगी कि जो आसपास के लोग हैं वो अवेयर हो जाएंगे कि कोई प्रॉब्लम है, और वो जो ड्रोन है वो वहाँ का आके सारा सीन रिकॉर्ड कर लेगा।